नमस्कार, आप देख रहे हैं JK News Wire और मैं हूं ख्वाहिश पटियाड़। जम्मू कश्मीर एक लेबॉर्ट्री बनी है और सरकार आए दिन नए नए फार्मूलाज के साथ कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट करती रहती है। ये मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि जो खबरें हैं वो आप देखते ही होंगे कि हाल ही में डिविजनल कमिश-, अ, डिप्टी कमिश्नर जम्मू ने एक ऑर्डर निकाला जिसमें कहा कि एक साल तक कोई भी अगर प्रवासी यहाँ पर रहा हो, जिसके पास बिजली के बिल हो, आ, पानी का बिल हो, अगर उसके पास, अ, अ, यहाँ पर उसने, अ, रेंट डीड बनाई हो, अपना घर लिया हो, तो वो यहाँ पर अपना वोट जो है वो ट्रांसफ़र कर सकता है और यहाँ के, अ, इलेक्ट्रल प्रोसेस में जो है पार्टिसिपेट कर सकता है। खूब बवाल हुआ, खूब सारी राजनीतिक इस पे मूवमेंट देखने को मिली। उसके बाद, अ, डिप्टी कमिश्नर जम्मू ने इसको वापस ले लिया ऑर्डर को। मेरे साथ रतन लाल गुप्ता साहब हैं, एनसी के गदावर लीडर हैं और, अ, हम इनसे बात करेंगे। सर, कई सारे नए नए फार्मूलाज, ये तो एक लोगों ने देखा कि आया और वापस ले लिया गया। शायद ये देखने की मंशा थी कि अगर शोर नहीं मचेगा तो उसको सारे जम्मू कश्मीर में इम्प्लीमेंट कर दिया जाए, और अगर शोर मचता है तो चुप चपीते इसे वापस ले लिया जाए, तो उसके बाद इसकी कोई बात ही ना हो। ये सब करके सरकार क्या जताना चाहती है कि 25 लाख जो एक टारगेट है वो अचीव करने के लिए ये किसी भी हद तक जाने को तैयार हैं?
देखिए, सरकार ने एक हिडन एजेंडा अपना बनाया हुआ है और वो हिडन एजेंडा जो है वो एक्सपोज हो गया है।
जी।
इस किस्म के हथकंडे अडाप्ट करके अगर ये टा-, अपने टारगेट को 25 लाख के टारगेट जो है, नया वोटर जो रजिस्टर करना है आउटसाइडर्स का, अगर इस किस्म के हथकंडे और इलीगल बातें अडाप्ट करके ये करना चाहें तो मैं समझता हूँ कि ये डेमोक्रेसी के नाम पे एक बहुत बड़ा धब्बा होगा। पूरी दुनिया में जो हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी मानी जा रही है, ये छोटी-छोटी बातें करके, छोटे-छोटे इस किस्म की गलतियाँ करके ये पूरे मुल्क को बदनाम करने की कोशिश होगी। देखिए, कानून जो भी है, कानून को कोई आदमी अड़-, वो नहीं, चैलेंज नहीं कर रहे हैं, लेकिन जब आप कानून के बाहर जाएंगे तो कोई आपको स्पेयर नहीं करेगा। मसलन ये ऑर्डर जो परसों इन्होंने निकाला है, किस कानून के तहत निकाला है? कहाँ लिखा है कि एक साल की यहाँ ऑर्डिनरी रेजिडेंट कोई होगा तो उसको हम रजिस्ट्रेशन करेंगे उसकी वोटर, वोटर लिस्टों में? कहाँ लिखा है कि एक तहसीलदार एम्पावर होगा कि साहब वो उसको सर्टिफिकेट देगा डोमिसाइल का और वो उसका सर्टिफिकेट जो है मान लिया जाएगा? कहाँ लिखा है, किस कानून में है? तो आपका ये फरमाना बिल्कुल दुरुस्त है कि जम्मू कश्मीर को इन्होंने लेबॉर्ट्री समझी है। ये आज से नहीं, उन्नीस सौ सैंतालीस से ये कभी कुछ करते हैं, कभी कुछ करते हैं, कभी कुछ करते हैं। और आपने देखा कि फिर पछतावा आता है इनको, फिर माफ़ी भी मांगते हैं और वो उस किस्म के जो गैर कानूनी इन्होंने ऑर्डर्स किए होते हैं वो वापस लेते हैं, विड्रा करते हैं। क्या फ़ायदा?
इसका सबसे ज़्यादा असर जम्मू में ही दिखना था, क्योंकि कश्मीर में शायद ही कोई, क्योंकि जिस तरह टारगेट किलिंग होती है, लोग तो वहाँ से भाग भाग के जम्मू में आ रहे हैं। तो जम्मू एक ऐसी जगह है जिसने हर एक जगह के व्यक्ति को जो है, शख्स को है, जगह दी है, चाहे वो जम्मू कश्मीर के ही डोडा पुंछ के लोग हों, रजौरी पुंछ के लोग हों, डोडा किश्तवाड़ के लोग हों, बनी बसोली के लोग हों, वो यहाँ पर आते हैं। कैपिटल सिटी भी है। लेकिन उसके अलावा प्रवासी लोग जो दूसरे राज्यों के हैं, कामगार, वो भी यहाँ काम करने के लिए आते हैं। लेकिन ये सब करके क्या एक साइन देना है कि आने वाले समय में ये हो सकता है, ऐसे इस राह पर सरकार जा सकती है, और इसको लेकर लोगों को एक, उनके एक दिमाग में बात डाली जा रही है कि इसके लिए आप प्रिपेयर हो जाइए।
देखिए, हम शुरू से एक ही बात कह रहे हैं कि इसका अफेक्ट जो होगा वो जम्मू सूबा के अंदर होगा, जम्मू प्रोविंस में होगा, और ख़ासकर जम्मू, कठुआ और सांबा और उधमपुर के इलाका में होगा। जो हमारे फंडामेंटल राइट है, हमारा हक है, वोट का जो राइट है, उसको ये डिल्यूट करने की कोशिश की जा रही है, ताकि असेंबली के अंदर यहाँ कानून बनते हैं। पहले तो स्टेट असेंबली थी तो उसका कोई वज़न था, आज यूटी है। इन्होंने पहले ही जम्मू कश्मीर के लोगों पे इतनी मेहरबानी की है कि स्टेट से यूटी बना दी है, और अब यूटी के अंदर भी जो असेंबली बनने जा रही है उसमें भी ये चाहते हैं कि जम्मू कश्मीर के जो जेन्युइन रिप्रेजेंटेशन है वो ना पहुंच पाए। उनका जो राइट है उस असेंबली के अंदर अपना नुमाइंदा चुनने का, वो भी ख़त्म हो जाए, डाइल्यूट हो जाए। और क्या आप समझते हैं कि जब 25 लाख का बाहर वोटर, आउटसाइडर जो है, वोटर जहाँ बन जाएगा, आपकी क्या बुकत रहेगी? आप कहाँ स्टैंड करेंगे? फिर तो नन्हे लाल जी, तिवारी लाल जी, फलाने जी और यही बनेंगे, आपके डोगरे कहाँ जाएंगे?
सर, 370 पे सुप्रीम कोर्ट में पूरा मैटर चल रहा है, लेकिन 371 भी है, 371 कई जगह लगा भी हुआ है, और इसको लेकर कुछ सियासी दल हैं वो अपील कर रहे हैं कि इस पर जो है वो जोर दिया जाए, सारी पार्टियां इसको लेकर एक हो जाएं। नेशनल कॉन्फ्रेंस का उसके ऊपर क्या स्टैंड है?
देखिए, नेशनल कॉन्फ्रेंस 370 और 35 ए की बात करती है, यही हमारा मौक़िफ़ है। हम इसको हर फ्रंट पे लड़ रहे हैं, जुडिशरी में भी लड़ रहे हैं, हमने सुप्रीम कोर्ट में ये केस लेके हैं, highest court of the country, और सियासी तौर पे भी हम फाइट कर रहे हैं और लड़ेंगे। हमारा मौक़िफ़ ये है 370 और 35 ए, हम ना इधर जाने वाले हैं ना उधर जाने वाले हैं।
मतलब 371 आपको मंजूर नहीं है, नेशनल कॉन्फ्रेंस को मंजूर
हम 370 की बात कर रहे हैं, मंजूर होना या नहीं होना तो बात ही नहीं है। हम 370 और 35 ए की बात करते हैं और इसी पे हमारा जो राइट है, जो हक है, जो छीना गया है, उसकी वापसी की बात करते हैं।
अभी तमाम जो अपोजिशन पार्टियां हैं वो एक प्लेटफॉर्म पे आने की कोशिश कर रही हैं, पिछले कई समय से वो लगी भी हुई हैं। आने वाले समय में जब भी चुनाव होते हैं, असेंबली इलेक्शन, क्या एक साथ होके ही लड़ेंगे या इंडिविजुअली जो पार्टियां हैं वो पार्टिसिपेट करेंगी? क्योंकि अगर देखा जाए तो कंटेस्ट जो है वो बीजेपी से ही है मुख्यतः।
देखिए, नेशनल कॉन्फ्रेंस का हमेशा एक ही मौक़िफ़ रहा है कि अपोजिशन स्ट्रांग होनी चाहिए, क्योंकि डेमोक्रेसी की अपोजिशन जो है वो रूह होती है। और हमारा एक ही मुद्दा रहा है कि जो अपोजिशन है वो ताकतवर हो, मजबूत हो। मैं अभी पाँच, अभी हमारी ऑल पार्टी यूनाइटेड फ्रंट बना हुआ है जम्मू के अंदर, तमाम पार्टियां वहाँ उस पर नुमाइंदे हैं बीजेपी को छोड़ के, तो वहाँ भी आज भी यही बात चल रही थी, यही डिस्कशन चल रही थी।
जी।
और मंडे को भी ऑल पार्टीज जो हमारा फ्रंट बना है, जिसकी जनाब डॉक्टर फारूक साहब प्रेसिडेंट हैं, तो ऑल पार्टीज़ का फ्रंट मंडे को भी उसकी मीटिंग हो रही है।
जी।
इसमें जम्मू की तमाम अपोजिशन पार्टी, जम्मू कश्मीर की अपोजिशन पार्टी, वहाँ हम लायहा तय तय करेंगे कि ये जो छुपे हुए हिडन एजेंडे हैं बीजेपी के, सरकार के, उसको हम कैसे एक्सपोज करें और उसका कैसे मुकाबला करें। हम चलने नहीं देंगे, ये बात आपको साफ कहने, स्पष्ट करना चाहते हैं। इलीगलिटी कहीं भी होगी, गैर कानूनियत कहीं भी होगी, हम उसको चैलेंज करेंगे, उसका मुकाबला करेंगे, हर सतह पर करेंगे।
गुप्ता साहब, आप कह रहे हैं ऑल पार्टी, क्या इसमें डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी और अपनी पार्टी की भी इन्वॉल्व है इस, इस पूरे आप?
देखिए, हमने ऑल पार्टीज़ को कहा हुआ है, जो भी हमारे पास तमाम यहाँ ऑल पार्टीज़ हैं, मतलब यहाँ की मेन अपोजिशन पार्टीज़ हैं, कांग्रेस है, नेशनल कांग्रेस है, नेशनल कॉन्फ्रेंस है, पीडीपी है, जब दूसरी पार्टियां भी हैं, इवन शिवसेना, इस इशू पे ये जो इलेक्शन का इशू आया हुआ है, जो बाहर के वोटर्स का इशू आया हुआ है, रजिस्टर, वो सब इकट्ठे हैं।
हाँ। जी।
हम कहते हैं कि भाई जेन्युइननेस कीजिए, राइट जिसका हक है उसको दीजिए। नेशनल कॉन्फ्रेंस या अपोजिशन कभी नहीं कहेगी कि जिसका हक बनता है आप नहीं दीजिए, लेकिन हम किसी के हक को डाइल्यूट नहीं होने देंगे। ये बात हम नोट कर लीजिए, चाहे कोई भी हो।
सर, अगर हम बात करें बीजेपी की, बीजेपी पचास सीटों का पहले सपना देख रही थी, अब वो साठ से सत्तर, उस उनका सपना जो है वो जो बात करते हैं वो बढ़ता जा रहा है सीटों के मामले में। इसको आप कैसे देखते हैं? क्या वो ये देख रहे हैं कि दूसरी जो पार्टियां हैं वो कोई सीट जीतेंगे ही नहीं, सारी सीटें जो बीजेपी जो अपने खाते में डाल लेगी?
देखिए, मैंने पहले भी कहा ना, इन्होंने ऑलरेडी ब्लूप्रिंट बनाया हुआ है, जिसे कि मतलब आपका बेस क्या है, ये बेसिस क्या है, ये पचास सीटें के प्लस कहने वाला, सिवाय गड़बड़ी के। इन्होंने जो एजेंडा बनाया हुआ है, ये हिडन एजेंडा जो है, जो ब्लू प्रिंट बनाया है कि 25 लाख हम बाहर का वोटर यहाँ लाएंगे, क्योंकि जम्मू कश्मीर में तो इनका आधार खत्म हो गया है, ज़मीन इनके पाँव से निकल चुकी है।
तभी ये बाहर के वोटर्स की मदद ले रहे हैं, चाह रहे हैं कि बाहर का वोटर ज़्यादा से ज़्यादा आए और उनके बेस पे हम यहाँ सीटें जीत पाए जीत पाए। लेकिन हम फिर इनको कह रहे हैं कि जम्मू कश्मीर के अंदर जम्मू कश्मीर के लोगों का जो हक है उसको हम डिल्यूट नहीं होने देंगे। ये कान सुन खोल के सुन लें, चाहे इलेक्शन कमीशन हो, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो, चाहे स्टेट गवर्नमेंट हो।
तो यहाँ पर साफ तौर पर जम्मू कश्मीर सरकार को तमाम सियासी दलों ने और यहाँ के लोगों ने एक इशारा दे दिया है कि ये चीज़ नहीं चलेगी। जो एक एक्सपेरिमेंट डिप्टी कमिश्नर जम्मू ने ऑर्डर निकाल के किया था कि एक साल से के पहले एक समय में जो भी लोग आके यहाँ पे रह रहे हैं वो यहाँ पर अपना वोट ट्रांसफ़र कर सकते हैं, उसके लिए एक बाकायदा एक उनको एक सूची जारी की गई थी क्या क्या डॉक्यूमेंट देने हैं और जो पावर्स थी वो तहसीलदार को दे दी थी। शोर मचा, ऑर्डर वापस ले लिया गया। लेकिन इस तरह के और आगे जो testing Laboratory जम्मू कश्मीर बनी हुई है और आगे टेस्ट सरकार ना करे, इसको लेकर विपक्षी पार्टियाँ एक सुर में बात कर रही हैं, एक साथ हो रही हैं और इस पर सरकार को कह रही हैं कि हम हर हद तक जाएंगे, जम्मू कश्मीर के साथ नाइंसाफ़ी नहीं होने देंगे। लेकिन जो सरकार इस समय फार्मूलाज अपना रही है वो कहीं ना कहीं क्या भविष्य जम्मू कश्मीर का तय करेंगे, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन ऐसे फैसलों से सियासी गलियारों में काफ़ी ज़्यादा भूचाल मचा हुआ है। जम्मू से ख्वाहिश पटेल की रिपोर्ट।